हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Anjali cooking में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मावे की चाशनी वाली गुजिया। तो सबसे पहले हम स्टफिंग की तैयारी करेंगे। तो हमने यहाँ पर 250 ग्राम मावा लिया है और इसको अब हम ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ग्रेटर लिया है, तो मोटा वाला जो ग्रेटर है ना उसी से मैं ग्रेट करूँगी। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने मावे को ग्रेट कर लिया है। देख रहे हैं ना, एकदम स्मूथ है, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। तो इसे अभी हम साइड में हटा देंगे। और यहाँ पे हमने लिया है काजू, बादाम और किशमिश। तो इन चीज़ों को हम रोस्ट कर लेंगे। तो अभी हम इसे साइड में हटा देंगे। और यहाँ पे हमने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई हमारा हल्का सा गर्म हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे मात्र, यानी कि जो मीडियम साइज़ का चम्मच रहता है ना, उसी चम्मच से मैं इसमें एक चम्मच ही घी डालूँगी। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने एक चम्मच घी डाल लिया है और घी डालते से ही घी हमारा मेल्ट होना शुरू हो गया है। तो घी को हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, हल्का सा गर्म करेंगे और उसके बाद इसमें हम किशमिश डाल देंगे और इसे हम लो फ्लेम पे ही रोस्ट करेंगे। और इसको रोस्ट करने मात्र हमें 10 से 15 सेकेंड लगेगा। और ये जब अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे तो ये देख रहे हैं ना कैसे बबल्स के जैसे फूल रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम सारे किशमिश बबल्स के जैसे फूल चुके हैं और अच्छे से रोस्ट भी हो गए हैं। तो इन्हें हम निकाल लेंगे एक थाली में। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने इसे निकाल लिया थाली में। और अब हम इसी कढ़ाई में काजू और बादाम को भी डालकर रोस्ट कर लेंगे। और अगर घी कम लगे तो घी हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे, अगर हम नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा, लेकिन थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ घी। और इसे हम लो फ्लेम पे ही रोस्ट करेंगे। और इसको भी रोस्ट करने में मात्र हमें एक से डेढ़ मिनट लगेगा। हाई फ्लेम पे इसको बिल्कुल भी रोस्ट नहीं करना है, नहीं तो ये अंदर से क्रंची क्रिस्पी नहीं हो पाएंगे। और ऊपर ऊपर में तो लाल हो जाएंगे जल्दी से, लेकिन अंदर से वैसे ही रहेगा और क्रिस्पी भी नहीं हो पाएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट हो गया है। काजू और बादाम को हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया, तो इसे हम निकाल लेंगे एक थाली में। तो इसे अभी हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो अभी हम इसी को साइड में हटा देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सेम कढ़ाई लिया है और इसी कढ़ाई में हम मावा को भी डालकर रोस्ट करेंगे, क्योंकि हमारी कढ़ाई में ऑलरेडी घी लगा हुआ है चारों तरफ से। और इसमें जब हम मावे को रोस्ट करेंगे तो हमारा जो मावा है बिल्कुल भी नहीं जलेगा और अच्छे से रोस्ट भी हो जाएगा। तो इसे हम लो फ्लेम पे ही रोस्ट करेंगे। और ये देखिए, ग्रेट करने का एक फ़ायदा रहता है कि हमारा मावा जल्दी से मेल्ट हो जाता है और टाइम भी नहीं लगता है मावा को रोस्ट होने में।
और गैस की बचत भी होती है। अगर आप मावे को बिना ग्रेट किए और डायरेक्ट आप कढ़ाई में ही डाल दें तो उसको मेल्ट होने में टाइम लगेगा। या तो आप मावे को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें या फिर ग्रेट कर लें। तो और मावा आपका एकदम सॉफ्ट भी हो जाएगा और कहीं पे लम्स भी नहीं रहेंगे। तो इसे हम लो फ्लेम पे ही मात्र हम एक से दो मिनट तक रोस्ट करेंगे। लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे इसको बिल्कुल भी रोस्ट नहीं करना है। और जब भी आप मावे को रोस्ट करें तो किसी मोटे तले के बर्तन में ही रोस्ट करें। पतले तले के बर्तन में रोस्ट करेंगे तो मावा आपका नीचे जलना शुरू हो जाएगा। तो हमने मावे को रोस्ट कर लिया, एक से डेढ़ मिनट हो गए तो इसे मैं निकाल दे रही हूँ। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रहा है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मावे को हमने एक थाली में निकाल दिया तो इसको हम ऐसे फैलाकर छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तो इसे मैं रूम टेम्परेचर में ही रख रही हूँ ठंडा होने के लिए। तो इसको हम अच्छे से चारों तरफ़ फैला देंगे और जब तक हमारा मावा ठंडा होगा तब तक हम शुगर सिरप की तैयारी कर लेते हैं, क्योंकि हम चाशनी वाले गुजिया बना रहे हैं तो उसके लिए हमें शुगर सिरप की भी तैयारी करनी पड़ेगी। तो हमने यहाँ पे दो कप शक्कर लिया है और इसी कप से हम पानी भी लेंगे। मेजरमेंट के लिए आप कोई कप या ग्लास रख लें तो जिस कप से हमने शक्कर लिया था उसी कप से हमने पानी भी लिया है। तो मान कर चलिए कि हमने आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा हमने पानी इसमें डाला है। और अब हम गैस ऑन करके और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी नहीं रोकना है, इसको कंटिन्यू चलाते ही रहना है। और इसी में हम डाल दे रहे हैं थोड़ा सा केसरी फूड कलर। अगर आपके पास में नहीं है तो ये स्किप कर सकते हैं, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, पर इससे कलर बढ़िया आता है। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ इलायची। आप यहाँ पे चाहे तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं या केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं या रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे शक्कर को। और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा नींबू का रस। तो मात्र हम दो से तीन बूंद ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। इससे क्या होगा कि चाशनी हमारा जमेगा नहीं और जैसा हम बनाएँगे चिपचिपा वैसे ही रहेगा। यानी कि जैसे अपन गुलाब जामुन के लिए चाशनी बनाते हैं ना, एकदम वैसे ही बनाना है। तो एक बार मैं चेक कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, चाशनी हमारा बिल्कुल भी नहीं पका है। तो इसे हम एक से डेढ़ मिनट और पकाएँगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट हो गया है। तो फिर से मैं इसको एक बार चेक कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, चाशनी हमारा एकदम अच्छे से चिपचिपा हो गया है। तो मैं गैस बंद कर दूँगी। जैसे गुलाब जामुन का चाशनी रहता है ना, एकदम वैसे ही बना है। तो गैस बंद करके इसको भी हम साइड में हटा देंगे। और अब हम डो की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे हमने जिस कप से शक्कर लिया था ना, उसी कप से हम यहाँ पे मैदा भी लेंगे। हमने मेजरमेंट के लिए एक ही कप रखा है। तो हमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए, सारे इंग्रेडिएंट्स मैं इसी कप से लूँगी। कोई हमने इसके अलावा कोई भी हमने बर्तन का यूज़ नहीं किया है। इसी कप से हम सारे इंग्रेडिएंट्स लेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं मोइन के लिए देसी घी।
आप चाहें तो यहाँ पे ऑयल का भी यूज कर सकते हैं, पर घी से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच घी लिया है, उसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। और ये लीजिए हमने दूसरा चम्मच भी इसमें डाल लिया और इसे हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। तो हम दोनों हथेलियों के बीच से इसको हम अच्छे से रगड़ रगड़ कर मिक्स करेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, घी अच्छे से मैदे में मिक्स हो चुका है। और ये देखिए बैंडिंग देख रहे हैं ना, एकदम परफेक्ट है। ये देखिए मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ, देख रहे हैं एकदम परफेक्ट है बैंडिंग। जैसे मैं मुट्ठी बांध रही एकदम आसानी से ये बंध जा रहा है। जब मुट्ठी बंध जाए तो यानी कि आपका जो बैंडिंग है एकदम परफेक्ट है। तो मैं इसका अब डो तैयार कर लूँगी। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमने जिस कप से मैदा लिया था उसी कप से हमने पानी भी लिया है, एक कप हमने पानी लिया है। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और ऐसे ही करके हम डो को तैयार कर लेंगे। और एक बात, डो को ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना है, यानी कि एकदम मीडियम में रखना है डो। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने डो को तैयार कर लिया है, मीडियम में है। तो अभी हम इसको ढक कर पाँच से छः मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। तो जब तक हमारा डो रेस्ट करेगा तब तक हम स्टफिंग यानी कि जो हमारा मावा और काजू और बादाम है उन सबको चेक कर लेंगे। तो ये काजू और बादाम अच्छे से ठंडा हो चुका है और इसको हमने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहे तो काजू और बादाम को ग्रेट करके या कूट कर भी डाल सकते हैं या दरदरा पीस कर भी डाल सकते हैं, पर आप काजू और बादाम को ऐसे साबुत ना डालें, दो टुकड़ों में कट करके ना डालें। और यहाँ पे मावा भी हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है, तो इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कि तोड़ लेंगे मावे को हम अच्छे से। और इसमें अब हम डालेंगे काजू और बादाम जिसको हमने कट कर लिया है। और इसी के साथ मैं डालूँगी नारियल का बुरादा। और ये जो हमारा बर्तन है छोटा पड़ रहा है तो इसे हम एक बड़े से थाली में निकाल लेंगे। और ये लीजिए हमने निकाल लिया इसको बड़े से थाली में। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ शक्कर। तो शक्कर की क्वांटिटी हम थोड़ा सा कम रखेंगे यहाँ पे, क्योंकि हम चाशनी वाले गुजिया बना रहे हैं ना, तो इसीलिए शक्कर की क्वांटिटी हम थोड़ा सा कम रखेंगे मावे में। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ दो इलायची, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप यहाँ पे पाउडर डालिएगा, इलायची पाउडर, उससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और ये लीजिए फ्रेंड्स, लगभग पाँच से छः मिनट हो गया है और डो भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है, देख रहे हैं ना, एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो इसको हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और एकदम सॉफ्ट हो गया है। डो हमारा एकदम परफेक्ट है, तैयार हो चुका है। और यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा सूखा मैदा, एक चकौटी, और यहाँ पे हमने पानी लिया है। इन सारे चीज़ों को हमें ज़रूरत पड़ेगी, सूखे मैदे की और पानी का भी ज़रूरत पड़ेगा। और यहाँ पे हमने ये मोदक बनाने वाला मोल्ड लिया है, इससे भी मैं गुजिया ही बनाऊंगी। और ये हमने गुजिया बनाने का मोल्ड लिया है।
तो इसे हम साइड में हटा देंगे और थोड़ा सा हम डो लेंगे और उसको हम हथेली पे ऐसे पहले मसल मसल कर इसका हम लोई बनाएँगे। ये देखिए, ऐसे ही करके इसको हम लंबे शेप दे देंगे और इसको अब हम चक्कू से लगभग चार से पाँच टुकड़ों में कट कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने चार से पाँच टुकड़ों में कट कर लिया। तो अब मैं इसका बॉल बना लूँगी। ये देख रहे हैं ना, ऐसे ही बॉल बना लेना है, कोई ज़रूरी नहीं है कि बॉल चिकना ही होना चाहिए। बॉल आप कैसे भी बनाएँ। तो बॉल को हमने बना लिया और एक बॉल को हमने चकौटी भी रख दिया, बाकी सबको हमने साइड में हटा दिया है। और अब हम बॉल को ऐसे ही बेल लेंगे। इसमें हम, हमने कोई घी नहीं लगाया है और ना ही हमने सूखा मैदा लगाया है। ऐसे ही मैं बेल रही हूँ। अगर आपसे नहीं बेलाए तो आप यहाँ पे मैदा लगा सकते हैं। और यहाँ पे हमने एक ही साइज़ का हमने दो पूरी बेल लिया है और एक मोल्ड लिया हमने। मोल्ड को हमने पहले सूखे मैदे में अच्छे से डिप कर लिया है और इस पर अब हम एक पूरी रखेंगे और इसमें हम थोड़ा सा स्टफिंग, मावे का स्टफिंग इसमें रखेंगे। ये लीजिए, हमने मावे का स्टफिंग रख लिया है, देख रहे हैं ना। और अब हम दूसरा पूरी इसके ऊपर से रख लेंगे। तो पहले हम किनारे पे पानी लगाएँगे। ये जो हमने पानी लिया है ना, उसको हम पहले लगाएँगे। इससे क्या होगा कि जब हम गुजिया को ऑयल में डालेंगे तो गुजिया हमारा फटेगा नहीं और ऑयल भी हमारा ख़राब नहीं होगा। एकदम अच्छे से हम इसको तल लेंगे। तो हमने दूसरा पूरी भी रख दिया इसके ऊपर और बीच से हमने थोड़ा सा कट कर दिया है और इसको हम दबाते हुए जो ये एक्स्ट्रा डो है उसको हम निकाल लेंगे। ये लीजिए, हमने निकाल लिया है। और ये देख रहे हैं ना कितना बढ़िया इसका डिज़ाइन है और शेप देखिए कितना बढ़िया आया है, एकदम बढ़िया है। तो मैं इसमें थोड़ा सा और डिज़ाइन डाल देती हूँ कि हमारा जो ये गुजिया है वो खुले नहीं ऑयल में जाते से। तो ऐसे करके हम इसका मुंह और अच्छे से बंद कर देंगे। ये लीजिए, हमने बंद कर दिया है, देख रहे हैं ना एकदम बढ़िया लग रहा है ना। तो इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पे हमने एक बड़ा सा बॉल लिया है और इसको हमने पूरी के जैसा बेल लिया है और ये हमने मोल्ड लिया है गुजिया का। तो इसको हम पहले सूखे मैदे में डिप करेंगे। इसके ऊपर से हम ये पूरी रख देंगे और इस पर हम मावे की स्टफिंग रखेंगे। ये देखिए ऐसे रख लेना और किनारे से पानी लगा लेना है और ऐसे दबाते हुए जो एक्स्ट्रा डो है उसको हम निकाल लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा गुजिया बन के रेडी हो गया। देख रहे हैं ना, एकदम बढ़िया डिजाइन है ना, बहुत ही बढ़िया और कहीं से भी नहीं फटा है। मैं आपको एक और बना के दिखा रही हूँ। ये हमने दूसरा तरीका दिखाया आपको और ये अब मैं दिखाऊंगी आपको तीसरा तरीका। तो ये देखिए, हमने दो पूरी सेम साइज का बेला है और अब हम थोड़ा सा स्टफिंग रखेंगे और पूरी पे हम थोड़ा सा पानी लगाएंगे, फिर ऊपर से हम ये दूसरी पूरी लगा देंगे और इसको हम अच्छे से दबा देंगे। पूरी के अंदर एयर नहीं होनी चाहिए, एयर अच्छे से निकाल देना है और उसके बाद में इसका मुंह बंद कर देना है। और अब हम ऐसे ही हाथों से इसका डिज़ाइन दे देंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बनेगा हाथों से।
अगर आपके पास में मोल्ड नहीं है तो हाथ से भी डिज़ाइन बना सकते हैं। ऐसे ही करके हमने ये तीसरा मावे का गुजिया भी बना लिया है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने ये मोल्ड का गुजिया बना के रेडी कर लिया। देख रहे हैं ना, बहुत ही बढ़िया बना है, ये भी कहीं से नहीं फटा है। तो ऐसे ही करके हमने यहाँ पे मावे का गुजिया बना के रेडी कर लिया है। और हमने ऑयल भी रख दिया था गर्म होने के लिए, तो ऑयल भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, यानी कि नॉर्मल गर्म है, ज़्यादा हाई नहीं है। और गैस का फ्लेम यहाँ पे हमने लो रखा है, लो फ्लेम पे ही इसको हम फ्राई करेंगे। और गुजिया को डालकर इसको हमेशा एक से दो मिनट में इसको उलट पुलट करके अच्छे से फ्राई करना है चारों तरफ से। और ऐसे ही करके हमने गुजिया को अच्छे से फ्राई भी कर लिया, एकदम गोल्डन कलर है, बहुत ही प्यारा कलर है। तो अब हम सारे गुजिया को निकाल लेंगे और निकाल कर इसको डायरेक्ट हम चाशनी में ही डालेंगे। चाशनी अभी हमारा ठंडा नहीं है, हल्का सा गर्म है। चाशनी को ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है और ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है, नॉर्मल में ही रखना है। अगर ठंडा हो गया है तो हल्का सा गर्म कर लें। तो हमने चाशनी में इसको डाल दिया है गुजिए को, और गुजिए को हम एक बार अच्छे से चाशनी में ऊपर नीचे कर लेंगे। और इसको हम मात्र 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे चाशनी में। और ये लीजिए फ्रेंड्स, लगभग 10 से 15 मिनट हो गया और देख रहे हैं ना, गुजिए का कलर एकदम बढ़िया कलर आया है और चाशनी भी एकदम गुजिए के अंदर अंदर में चला गया है। तो इसको अब हम सर्व कर लेंगे। ये लीजिए, हमने सर्व कर लिया। देख रहे हैं ना, देख के मुंह में पानी आ रहा है ना, बहुत ही बढ़िया बनता है चाशनी वाला गुजिया, और वो भी मावे का, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी चाशनी। चाशनी इसमें डालना बहुत ही ज़रूरी है, अगर चाशनी नहीं डालेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा देखने में। ये लीजिए, हमने थोड़ा सा ही डाला है चाशनी, बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। मुझे तो देखकर पानी आ रहा है, मुझसे तो रहा नहीं जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार बनाइए मेरे तरीके से। तो पहले मैं गार्निश कर ले रही हूँ इसको सिल्वर वर्क से। जब मैं इससे गार्निश कर लूँगी ना तो और भी बढ़िया दिखेगा। देखकर आप लोग के मुंह में भी पानी आ रहा है। तो फ्रेंड्स, पानी क्यों ला रहा है मुंह में, आप सामान लाइए और मावे का गुजिया बनाइए, घर पे ही बनाइए, और वो भी चाशनी वाले एकदम मार्केट जैसा बनेगा, बहुत ही बढ़िया बनेगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और जो भी खाएंगे वो आपके तारीफ़ ज़रूर करेंगे। और इसी होली पे बनाइए आप मावे की गुजिया और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि कैसा बना है। अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इतना टेस्टी बनेगा कि सभी लोग उंगलियां चाटते ही रह जाएंगे। तो बनाइए, आप भी इसी होली पे बनाइए और पूरे फैमिली के साथ एंजॉय कीजिएगा। और मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और यदि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी ना भूलिएगा, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप देख लीजिएगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।